पश्चिम बंगाल में होने वाले विधान सभा चुनाओ से पहले सभी राजनीतिक पार्टी के नेताओं ने चुनाओ जीतने के लिए रणनीतियां बनाना शुरू कर दिया है लेकिन इस स्पीच जो खबर सामने आई है उससे ममताब एनरजी के लिए जीत की रहा आसान हो गई है रिपोर्ट्स के मताबिक चुनाओी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने टीमसी की जीत के लिए प्लान बनाना शुरू कर दिया है गौर करने वाली बात तो यह है कि प्रशांत किशोर ने चुनाओी स्थिक को देखते वे वोटरों को टीमसी के पाले में लाने की कोशिशें तेज कर दी है वहीं प्रशांत किशोर इस रणनीति पर भी काम कर रहे हैं कि टीमसी की तरफ से जो उमिद्वार बंगाल चुनाओ में उतारे जाएंगे उन्हें किस तरह नया फार्मूला दिया जाए कुल मिला कर देखा जाए तो प्रशांत किशोर ने टीमसी को चुनाओ जिताने के लिए साम दाम दंडबेत का हर तरी का अपना लिया है वैसे आपको बता दें कि प्रशांत किशोर बहुत बड़े रणनीति कार हैं उन्होंने वर्ष 2014 में लोक सभाज चुनाओ के दौरान बीजेपी का साथ दिया था तो बीजेपी की पूर बहुमत के साथ जीत हुई थी दिल्ली में अर्विन के जिरवाल का साथ दिया था तो आप पार्टी की बहुमत के साथ जीत हुई ऐसे में बंगाल चुनाओं से पहले मम्ता के साथ प्रशांद की सूर का नजर आना ये बताता है कि बंगाल चुनाओं में टीमसी की जीत हो सकती है SPN 9 नियूजरूम से राहूल की रिपोर्ट